Good morning everyone, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का Rekha ki duniya में। और जी सुबह की चाय बन गई है, मैंने सेक दिए हैं हस्बैंड के लिए ब्रेड, क्योंकि मेरा है सोमवार का व्रत। और उसके बाद ये दोपहर का टाइम हो रहा था, लगभग बारह साढ़े बारह बजे का टाइम था। तो मैं यहाँ अपने लिए बना रही थी कोटू की पकौड़ियाँ। तो वैसे तो मैं व्रत में इस तरह का कुछ भी नहीं खाती हूँ दिन में, लेकिन आज ना मुझे सुबह से ही बहुत ज़्यादा वीकनेस सी लग रही थी, कुछ नमक का खाने सा मन हो रहा था और मीठा खाने की ज़रा भी इच्छा नहीं थी। तो फिर मैंने सोचा चलो कोटू की ना थोड़ी सी बस दो तीन आलू की यहाँ पे मैंने पकौड़ियाँ उतार ली हैं और इसी से काम चल जाएगा, शाम तक मैं आराम से रह सकती हूँ, क्योंकि बिना नमक खाए ना मेरी बॉडी में बहुत ज़्यादा वीकनेस होती है जब तक मैं नमक ना खाऊं। उसके बाद जी यहाँ साथ साथ में सब्ज़ी भी छोंक दे रही हूँ। तो मैंने गोभी और आलू को ना पहले ही बॉईल कर लिया था हल्का नमक डालकर। और उसके बाद यहाँ ग्रीन चिली है, अदरक है और हींग है, ज़ीरा है, तो इसको भून के ना गोभी इसमें ऐड कर दूँगी, गोभी और आलू। तो आज शाम की थाली में गोभी आलू और पराठा बनने वाला है। और कुछ व्यूवर्स के कुछ सवाल हैं, तो चलिए आज के ब्लॉग में मैं जवाब दूँगी। आ, कुछ व्यूवर्स पूछ रहे थे कि आप जो फर्स्ट पेमेंट आई थी आपकी, उससे आपने मतलब क्या ख़रीदा और क्या-क्या आप करने की सोची हैं अपनी फर्स्ट पेमेंट से पेमेंट से। तो चलिए मैं अभी आगे ब्लॉग में आप सबके साथ शेयर करूंगी। उससे पहले जी यहाँ सब्ज़ी बन रही थी, तभी लाइट चली गई थी, तो बस यहाँ पे मैंने मसाले डाल दिए थोड़े थोड़े। और जो सोमवार की सब्ज़ी रहती है ना, उसमें मैं कितने भी कम मसाले डालूँ, कैसे भी बनाऊँ ना, बहुत टेस्टी खाना बनता है। तो बस ये फटाफट बन जाएगी, क्योंकि ये बॉइल्ड गोभी है, आलू हैं।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। और अब और मेरा है आज व्रत सोमवार का, तो आप सभी को हर हर महादेव पहले तो। और दूसरी बात ये कि कुछ व्यूवर्स पूछ रहे थे कि जो मैं अपने फर्स्ट youtube Payment लेकर गई थी, वहाँ दर्शन करने गई थी, तो तो क्या लेकर आई थी। तो मैं उस वाले जो मेरा कढ़ी चावल वाला ब्लॉग आया था ना, माँ के हाथों की कढ़ी, उसमें मैंने बताया है कि मैं क्या लेकर आई थी, लेकिन फिर मैं दोबारा से आप सबके साथ शेयर करूंगी कि मैं फर्स्ट youtube Payment से क्या लेकर आई थी। तो मैं लेकर आई थी शिव परिवार की प्रतिमा, जो मैंने मंदिर में स्थापित कर दी है। और मैं ना बहुत दिन से सोच रही थी कि मैं इस तरह का कुछ लेकर आऊँगी अपनी फर्स्ट youtube Payment से, और सोचा तो बहुत कुछ था कि मंदिर लूँगी, क्योंकि बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो कहते हैं किचन में मंदिर मत लगाओ, आप एक हैंगिंग वाला मंदिर ले लो। तो हाँ, मैं कोशिश करूँगी कि मैं मंगवाऊँगी। और मैंने ना मीशो पे भी बहुत देखे थे, पर मुझे उस तरह का कोई मंदिर नहीं मिला जिसमें चार पांच मूर्तियाँ आराम से रखी रहें। बहुत छोटे छोटे थे, लेकिन उनके प्राइस बहुत ज़्यादा थे। तो मैंने अभी हस्बैंड से कहा है कि मुझे यहीं से कोई मंदिर अच्छा सा देख के ला के दो, जो हैंगिंग भी हो जाए और उसमें लगभग गणेश जी और लक्ष्मी जी और साथ में जो मैं शिव परिवार की प्रतिमा लाई हूँ मतलब मेरे कहने का मतलब है जो मेन मेन मेरे पूजा करने का है सिस्टम वो तो सारे रखे ही रहे बस गणेश जी और लक्ष्मी जी रखे और फिर मैं सोमवार का व्रत करती हूँ तो भोलेनाथ का को रहना तो बहुत ज़रूरी है। और भोलेनाथ जो हैं वो मेरे सबसे सबसे ज़्यादा पूजनीय हैं मुझे, क्योंकि उन्हीं से ही मैं शुरू से जुड़ी हूँ। बाकी इसी हिसाब से मंदिर खरीदने की कोशिश कर रही हूँ कि थोड़ी बहुत जो भी फैमिली है ना मूर्तियों की वो रखी रहे अच्छे से। और रही बात तीज त्योहारों पे तो मैं चौकी लगा के आराम से कहीं भी भी पूजा कर लूँगी, फिर मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो ये वाली जो आप सबकी रिक्वेस्ट है वो बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी मंदिर वाली। अभी मैं फ़िलहाल कुछ हाँ एक सब्सक्राइबर हैं नंदिनी, उन्होंने कहा था कि आप जो भोजन थाली है ना, जैसे आप कई सारी डिशेस बनाते हो भोजन थाली में तो आप एक थाली मंगा लो मतलब भोजन थाली मंगा लो और आपको ज़्यादा बर्तन भी नहीं धोने पड़ेंगे, क्योंकि मैं थाली में ना कई सारी कटोरियाँ लगाती हूँ, जिसकी वजह से मेरे बर्तन ज़्यादा हो जाते हैं। तो हाँ उनका जो कमेंट है मुझे अच्छा लगा और उनका जो मतलब सजेशन है वो भी बहुत अच्छा लगा। तो मैंने उन्हीं के चलते मीशो से ना एक थाली मंगाई है, भोजन थाली। बट किचन को लेके बहुत कुछ मैं सोच के रखी हूँ, लेकिन अभी नहीं बताऊंगी आपको, फिर मेरा जो सरप्राइज़ है वो ख़राब हो जाएगा, फिर आपको सरप्राइज़ कैसे दूंगी मैं। तो चलिए अभी तो मैं कुछ भी नहीं बताऊंगी कि मैं किचन के लिए क्या करने वाली हूँ, और ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि हस्बैंड नाराज़ हो जाते हैं बहुत जल्दी। <laughs> हाँ, जो भी करूँगी उनसे पूछ के ही करूँगी, ऐसे कुछ भी नहीं करूँगी मैं, क्योंकि दोनों की रजामंदी होनी ज़्यादा ज़रूरी है। हालांकि काम मेरा है, लेकिन जो भी करेंगे करवाना तो उन्हीं को है। अगर मैं कोई मिस्त्री वगैरह भी बुलाती हूँ तो वो तो वही करेंगे ना, तो इसलिए मैं अकेले से तो कुछ नहीं कर सकती, तो इसीलिए मिलके काम करना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो मैं पहले उनसे डिसीज़न लेती हूँ, उसके बाद ही घर में कोई चीज़ मुझे मंगानी होती है या लानी होती है तो मैं मंगवाती हूँ। और वो भी ऐसे ही करते हैं, जब उनको कोई नई चीज़ घर में करनी होती है तो वो भी मुझसे पूछते हैं।
और किचन को लेके मेरे जितने भी ड्रीम्स हैं, जितने भी सपने हैं, और साथ साथ में आप सबकी इतनी सारी कमेंट आए दिन आती रहती हैं इंस्टा पे, यूट्यूब पे, और जो मेरे मिनी ब्लॉग रहते हैं ना उसमें तो बहुत ज़्यादा आती हैं कि आप अपने किचन को अच्छा करवा लीजिए, यहाँ पे स्टैंड लगवा लीजिए, रैक लगवा लीजिए। तो जितनी आसानी से आप कह देते हो ना, उतना आसान कुछ भी नहीं होता है करना। भले ही देखिए एक औरत चाहे कमाती है, लेकिन जब तक दोनों का डिसीज़न नहीं होगा ना किसी काम को लेके, अगर कोई चीज़ मुझे पसंद नहीं आ रही है और हस्बैंड को अच्छी लग रही है और वो कर ले रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मेरी नाराज़गी रहती है, और मैं अगर कर लूँ उन्हें अच्छा नहीं लगे तो उनकी नाराज़गी रहती है, तो फिर वहाँ भी अच्छा नहीं लगता ना कि जब दोनों की जो रज़ामंदी है ना किसी काम को लेके वो रहे तो उस काम को करने में भी अच्छा लगता है, और फिर लाइफ में भी एक जो बॉन्डीनेस होती है ना वो बनी रहती है और खुशियाँ भी बनी रहती हैं इससे, दोनों साथ मिल के काम करते हैं तो। अब वाइफ कुछ और करे, हस्बैंड कुछ और करे, तो वह वो जो होता हो जाता है ना, फिर तीसरा कोई और फ़ायदा उठा ले जाता है उस चीज़ का। तो इसीलिए मैं हस्बैंड के साथ मिलके ही हर काम को आगे बढ़ाना चाहती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं अपने किचन को सुधारना नहीं चाहती, हाँ मैं सुधारना चाहती हूँ। मैं भी चाहती हूँ कि मेरे पास भी दूसरों की तरह तरह किचन हो, चाहे छोटा सा हो लेकिन किचन हो, कम से कम मैं वहाँ आराम से अपना खाना बना पाऊँ। और मुझे अलग से इस तरह से देखिए वीडियो बनाने के लिए जो एक सब कुछ मुझे सेटिंग करनी पड़ती है। जब भी मैं काम करती हूँ किचन में तो मुझे सब कुछ देखना पड़ता है, इधर उधर कोई सामान ऐसा तो नहीं रखा है जो किचन में नहीं होना चाहिए। फिर भी बहुत सारा सामान ऐसा रखा हुआ है जो नहीं होना चाहिए, लेकिन आप सब फिर भी मुझे इतना सपोर्ट करते हो, तो ये आपका प्यार है, आपका सपोर्ट है और मेरा विश्वास है आप सभी पर कि इतना आपने सपोर्ट किया। सिर्फ एक चूल्हे और चार बर्तन से ही मैंने इतना ज़्यादा देखिए फैमिली को, अपनी जो फैमिली है यूट्यूब की वो मैंने बढ़ाई और आप सबने भी मुझे इतना प्यार दिया मेरे सिर्फ़ और सिर्फ एक चूल्हे को ही। और जो मेरा दो चूल्हे वाला स्टोव है वो तो अभी आया है, कम से कम एक दो महीने ही हुए होंगे, सावन के महीने में ही आया था। उससे पहले जो दो साल तक मैं वीडियो बनाती रही वो तो मेरे पास एक ही बर्नर वाला चूल्हा था, तो उसी पे मैंने मेहनत की थी और उसी से मैं जो चैनल है मेरा ना ग्रोथ भी किया था। तो ये सब तो अभी हुआ है जब हस्बैंड ने आ, मुझे काफ़ी मतलब देखा कि हाँ एक चूल्हे पे ये परेशान रहती हैं और बच्चे का दूध, बहुत सारे खाने, आ, बहुत सारे काम भी होते हैं, तो एक ही खाने एक ही चूल्हे पे मतलब खाना पीना नाश्ता, और फिर मुझे टाइम मैनेजमेंट भी करना होता था क्योंकि टाइम से पहले काम निपटाना होता था। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए हस्बैंड ने मुझे दूसरा चूल्हा ला कर दिया था। और तो ये भी और और आप सबकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आती थी कि दीदी आप दो बर्नर वाला चूल्हा ले लीजिए, आप एक चूल्हे पे कैसे इतना सब कुछ मैनेज कर लेती हो। तो बस इसी के चलते ये सब हुआ और आगे भी होगा, ऐसा नहीं है नहीं होगा, पर थोड़ा टाइम लगेगा। आप बस थोड़ा सा वेट कीजिए और इसी तरह से मुझे सपोर्ट करते रहिए। मैं बहुत ही अच्छे अच्छे ब्लॉग आप सबके लिए लेकर आऊँगी। तो फ़िलहाल जी सुबह का नाश्ता बन गया था, ये मंगलवार की सुबह का नाश्ता है। तो यहाँ मैंने सैंडविच बना लिए थे। सोमवार की शाम को जो मैंने गोभी आलू बनाए थे ना, वही बच गए थे, तो बस उसी को मैंने फिल करके सैंडविच बना लिए हैं और ये बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। तो ब्राउन ब्रेड जो होती है ना, वो मैदा वाली ब्रेड से कहीं ज़्यादा टेस्टी होती है। तो मैं ज़्यादातर यही मंगाती हूँ, लेकिन जब ख़त्म हो जाते हैं शॉप पे तभी वो मैदा वाली ब्रेड आती है मेरे घर। और ये ध्रुव को भी बहुत पसंद है। तो ब्रेड है जो सैंडविच है ना, वो बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो मैं एंड करती हूँ। आई होप कि मेरी जो बातें हैं आपको समझ में आ गई होंगी और इसी तरह से अपना प्यार सपोर्ट हमेशा बना के रखना। मैं मिलूंगी एक और ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all and Har Har Mahadev.